Subscribe नहीं करोगे तो मुझसे कैसे मिलोगे?
Hi everyone, welcome back my channel Vineeta Maurya Apni Rasoi. आज मैं आपके साथ बहुत ही मज़ेदार टेस्टी Mawa ApplemithaiRecipe की रेसिपी को शेयर करने वाली हूँ। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं Mawa ApplemithaiRecipe को बनाना।
Mawa Applemithai बनाने के लिए हमने यहाँ पर 500 ग्राम फ्रेश मावा ले रखा है, 200 ग्राम शुगर, 5 इलायची खुशबू के लिए, रेड फूड कलर। इतनी सामग्री हमें चाहिए इस मिठाई को बनाने के लिए। सबसे पहले तो हम चीनी को और इलायची को पीस लेते हैं और मावा को कढ़ाई में डालकर रोस्ट कर लेते हैं। कढ़ाई को हमने गैस पे गर्म होने के लिए रख दिया है। कढ़ाई गर्म हो चुकी है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे मावा को। मावा को हम हाथों से क्रम्बल करके तभी डालेंगे कढ़ाई में। मावा को हमने कढ़ाई में डाल दिया है। अब इसे हम मीडियम टू लो फ्लेम पर चलाते हुए पकाएंगे। मावा को चलाते हुए मिला लिया है अच्छे से। अब हम मावा में ऐड कर रहे हैं केसर की कुछ पंखुड़ियाँ। केसर की पंखुड़ियों को हमने 10 मिनट्स के लिए भिगो दिया था। बहुत बढ़िया इसका कलर आया है। मिला देंगे चलाते हुए। केसर को मिलाने के बाद हम गैस को ऑफ करके मावा को प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। मावा को हमने प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इसे हम ठंडा कर लेंगे। तब तक हम चीनी और इलायची को पीस लेते हैं मिक्सी में डालकर। मावा हमारा ठंडा हो चुका है। एक बार हम इसको स्पून से मिला देंगे अच्छे से। मावा के ठंडा होने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे शुगर और इलायची का पाउडर। मावा को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम ऐड कर दे रहे हैं चीनी और इलायची का पाउडर। चीनी को हम तभी डालेंगे जब मावा हमारा पूरा ठंडा हो जाएगा। हम गरम पर नहीं डालेंगे, नहीं तो चीनी मेल्ट होना शुरू हो जाएगी। मिला लेंगे स्पून से। हम इसे स्पून से करेंगे, हाथों से नहीं करेंगे। अगर हम हाथों से मिलाएंगे तो हाथों की गर्मी से चीनी मेल्ट होना शुरू हो जाएगी और मावा गीला हो जाएगा। और ये हमने चीनी को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम मिठाई बनाना स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा मावा का मिक्सचर लेंगे हाथों में। हम नींबू की साइज़ की एक लोई लेंगे और इसको इस तरह से हाथों से करते हुए इसे हम गोल करेंगे। और ये हमने मावा की लोई को गोल कर लिया है एकदम। अब हम उंगली से देखिए इस तरह से हल्का सा प्रेशर डालते हुए एक छोटा सा होल करेंगे इस तरह से, और दोनों उंगलियों से हम हल्का सा पुश करेंगे दोनों साइड से इस तरह से। अब ये देखिए एकदम सेब की तरह लगने लगा है। अब हम क्या करेंगे, इस पे हम लगाएंगे लौंग। और ये हमने एप्पल मिठाई पर लौंग को लगा दिया है। और ये देखिए हमारी मिठाई कितनी खूबसूरत दिखने लगी है। इसी तरह से हम अपनी बाकी की मिठाई को भी बना लेंगे। मैं आपको एक मिठाई और बना के दिखाती हूँ। हाथों में थोड़ा सा मावा की लोई लेंगे नींबू की साइज़ की। इसे हम हथेली के बीच में रख के गोल करेंगे इस तरह से।
उंगली से हल्का सा प्रेशर डालते हुए दबा देंगे, दोनों साइड से भी हल्का सा प्रेशर डालेंगे और ये हमारी दूसरी एप्पल मिठाई भी बनके तैयार हो गई है। लौंग लगा देंगे ऊपर से। इसी तरह से हम अपनी बाकी की भी एप्पल मिठाई को बनाकर तैयार कर लेंगे। और ये हमने सारी एप्पल मिठाई को बना के तैयार कर लिया है। अब हमें इसे एप्पल की तरह बनाना है, तो हमने यहाँ पर लिया है रेड फूड कलर। इसको हमने पतला घोल लिया था और ये ब्रश लेंगे, ब्रश से हम इसको कलर करेंगे मिठाई को। हम ये एप्पल मिठाई लेंगे और एप्पल मिठाई को अब हम करेंगे एप्पल की तरह कलर। इस तरह से हमने ब्रश को डिप कर लिया है कलर में, बहुत ही ईजिली ये हो जाता है। और ये हमने एप्पल मिठाई को अच्छे से कलर कर लिया है। मिठाई हमारी देखने में बहुत ही अच्छी लग रही है, बिल्कुल सेब की तरह। मैं आपको एक मिठाई और दिखाती हूँ कलर करके। इस तरह से देखिए, हम इसे भी कलर करेंगे जैसे हमने पहले किया था। ये मिठाई बिल्कुल वैसी ही लगती है जैसे हम हलवाई के यहाँ से ले आते हैं। एप्पल मिठाई बिल्कुल वैसी ही लगेगी खाने में। लेकिन अब आप इस मिठाई को अपने घर में बना सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद। और ये दूसरी मिठाई भी रेडी हो चुकी है कलर होकर। इसी तरह से हम बाकी की मिठाई को भी तैयार कर लेंगे। और यहाँ हमने सारी मिठाई को तैयार कर लिया है कलर करके। मिठाई हमारी देखने में बहुत ही अच्छी लग रही है। इस मिठाई को और खूबसूरत बनाने के लिए हम बना देंगे इसकी पत्ती। तो पत्ती बनाने के लिए हम लगाएंगे इस पे पिस्ता। पिस्ता को हमने दो भागों में काट लिया है और ये देखिए पिस्ता लगते ही हमारी मिठाई और भी खूबसूरत दिखने लगी है, एकदम हलवाई की तरह। और ये बहुत ही मज़ेदार टेस्टी एप्पल मिठाई बनके तैयार हो चुकी है। मिठाई देखने में जितनी टेम्पटिंग लग रही है, खाने में भी उतनी ही टेस्टी है। इस मिठाई को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने एक्सपीरियंस मेरे कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिएगा। साथ ही अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मैं फिर से मिलती हूँ इसी तरह से अपनी एक नई वीडियो के साथ। Thank you.